हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel Hindi English shorthand dictations में आपका स्वागत है। लास्ट वीडियो में हम चैप्टर 12 कर रहे थे जो कि कंप्लीट नहीं हुआ था। इस वीडियो में हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। अब पॉइंट नंबर 49 से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Hooks for V and N are used in the middle of a word when they join easily to the following strokes. कुछ स्ट्रोक्स हैं उनके साथ अगर ईजिली ज्वाइन हो रहे हैं कन्वीनियंटली तो हम मिडिल में भी यूज करेंगे वी और एन हुक को। तो कौन से वो स्ट्रोक्स हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। जैसे इवनिंग, हमें इवनिंग लिखना है, इसमें मिडिल में कन्वीनियंटली ज्वाइन हो रहा है, फाइनल हुक एन और वी को हम मिडिल में भी यूज करेंगे इन स्ट्रोक्स के साथ। अब जैसे ये हो गया, क्या हो गया, इवनिंग, ठीक है। फाइनेंस, फाइनेंस में मिडिल में इजीली ज्वाइन हो रहा है। अरेंज, ठीक है, अरेंजमेंट, अरेंजमेंट में भी मिडिल में इजीली ज्वाइन हो रहा है। ओपनिंग, ठीक है, ओपनिंग के बाद आएगा ये प्लानिंग हो गया, प्लानिंग हो गया। ऐसे ही ट्रेनिंग, अटेंडेड, स्प्लेंडेड, एक्सटेंडेड, ठीक है। इसमें इजीली इसमें ज्वाइन हो रहा है मिडिल में, तो मिडिल में भी यूज करेंगे। 100, जैसे 100, एन और we hook को मिडिल में भी ज्वाइन करेंगे। बिगिनिंग, बिगिनिंग, ठीक है, बिगिनिंग हो गया। अब और कुछ सेंटेंसेस भी हैं और कुछ वर्ड्स हैं, सॉरी। परफेक्ट में जैसे वी वाले हो गए, ये एन वाले थे, परफेक्ट हो गया, प्रॉफिट हो गया, we hook को मिडिल में भी यूज करेंगे, प्रॉफिट हो गया, प्रोवाइड हो गया, ठीक है, और एडवांस हो गया, वैसे ही डिफिनेट हो गया या डेफिनेटली हो गया, डेफिनेटली हो गया, टेलीफोन हो गया। ये एन हुक के बताए थे, ये we hook के हैं। ऐसे ही हम सारे वर्ड्स की प्रैक्टिस करेंगे उसी फॉर्मेट में जो कि बता रखा है। हर वर्ड्स को एक लाइन में जितने वर्ड्स आने उसको 6 टाइम्स हम लिखेंगे। अब आ गया जैसे सी में पॉइंटिंग, स्टैंडिंग, ठीक है, स्टैंडिंग हो गया, extending, apparently, country, country, kindly, ठीक है, काइंडनेस, ठीक है। बट नोट, अगर हमें वांटेड लिखना है तो उसमें हम एन हुक को मिडिल में नहीं जोड़ेंगे, पूरा एन बनेगा वांटेड के केस में, ठीक है, क्योंकि मिडिल में तब ज्वाइन करेंगे जब पूरा स्ट्रोक आ रहा है मिडिल के बाद। अगर हाफ स्ट्रोक आ रहा है तो उस केस में क्या करेंगे, हम पूरा लिखेंगे। जैसे प्रिंटेड लिखना है तो प्रिंटेड को ऐसे नहीं लिखेंगे, ये क्या होगा, रॉन्ग होगा। हम प्रिंटेड के लिए पूरा एन हुक बनाएंगे। प्रिंटेड हो गया, मीन टाइम हो गया, ठीक है, मीन टाइम हो गया। नाउ और क्या है, सेकेंडेड हो गया, सेकेंडेड हो गया, अकाउंटेड हो गया, अकाउंटेड के लिए भी पूरा एन लिखेंगे, ठीक है।
तो ये कुछ वर्ड्स हैं जिसको नोट करना है कि जिसमें एन हुक और we hook को मिडिल में नहीं लिखेंगे। और आगे हम जब प्रैक्टिस करेंगे, जब फैमिलियर हो जाते हैं वर्ड्स से, तो बाद में इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि हर रूल को हमें अपने दिमाग में अभी अच्छी तरीके से सीखना है। बाद में हम कुछ फैमिलियर हो जाएंगे, जब वर्ड्स लिखने लग जाएंगे तो उस समय हमें सोचना नहीं पड़ेगा कि इसमें ये रूल अप्लाई होगा, खुद ही हम अच्छी तरीके से लिख लेंगे। एक्सरसाइज 90, 91 एंड 92 करेंगे आज हम। और किस पैटर्न में करेंगे? उसी पैटर्न में करेंगे। किस पैटर्न में? जो कि पैटर्न मैंने बताया था। 6 टाइम्स हम इसको रीड करेंगे, पहले लाउडली रीड करेंगे, फिर सही है, 6 टाइम्स लाउडली रीड करेंगे, सॉरी 10 टाइम्स लाउडली रीड करेंगे, 6 टाइम्स हम इसको लिखेंगे, ठीक है, 6 टाइम्स हमें लिखना है इसको। फिर अगेन अपने लिखे हुए को 6 टाइम्स हमें रीड करना है लाउडली, ठीक है। 10 टाइम्स रीडिंग करनी है पहले लाउडली एक्सरसाइज 90, 91, 92 की, और फिर क्या करना है, 6 टाइम्स इसको Shorthand में लिखना है और अपनी Shorthand को 6 टाइम्स अगेन रीड करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं। मैं पहला और लास्ट पॉइंट बता दूंगा, उसके बाद आपको खुद करने हैं। तो हमारा पहला जो एक्सरसाइज 90 में पॉइंट है, gentleman kindly let me have your price for printing 100 copies of the enclosed circular, full stop. I should prefer a better grade of paper provided the cost is not too high, full stop. I should be glad if you would telephone your price to us as we are in a hurry, full stop. Yours very truly. ठीक है, ऐसे लाउडली हमें पढ़ना है। लाउडली पढ़ने के बाद हमें क्या काम करना है, उसको लिखना भी है। 6 टाइम्स हमें उसको लाउडली, जैसे 10 टाइम्स रीड करना है, रीड हो गया जैसे मैंने रीड करके दिखा, फिर उसको हमें 6 टाइम्स लिखना है। 6 टाइम्स लिखना है, कैसे लिखना है, जैसे जेंटलमैन काइंडली ऐसे बोलते बोलते let me have your price for, सही है, फॉर प्रिंटिंग, सही है, printing 100 copies, ऐसे करके कॉपीज ऑफ the ऐसे, फिर दोबारा gentleman kindly let me have your price for printing 100 copies of the, ऐसे 6 टाइम्स लिखना है। फिर उसके आगे का स्टार्ट करना है, 100 copies of the enclose circular से ऐसे स्टार्ट करना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट लाइन में आएगा एनक्लोज्ड सर्कुलर, जहां तक लाइन में एक कंप्लीट हो रहा है, तो हमें ऐसे करना है। फिर इसका लास्ट सेंटेंस मैं बता देता हूँ। इसमें लास्ट सेंटेंस जो है वो रहेगा हमारा, In the meantime we are mailing you our credit memorandum for the cost of the books plus cost of mailing them to us, full stop. Very truly yours. ऐसे हमें इसकी क्या करना है, लाउडली 10 टाइम्स रीडिंग, फिर 6 टाइम्स लिखना है, फिर अगेन अपने लिखे हुए की रीडिंग करनी है 6 टाइम्स। अब एक्सरसाइज 91 करेंगे। 91 में क्या है, stenography is a 100% subject, full stop. By that I mean that you must achieve perfect accuracy if you are to be of use in a business office. ठीक है, फिर लास्ट सेंटेंस भी मैं बता देता हूं पढ़ के। लास्ट सेंटेंस क्या है, if you wish to make sure that you will advance in your business career, you should strive to develop the habit of accuracy from the beginning of your training, full stop. ऐसे ही हम 92 को करेंगे उसी पैटर्न में। Exercise 92, we are planning a special sale of house furnishings during October and we have decided to keep the store open until 9 o'clock next Friday evening so that husband and wife may visit the store together. May visit the store, may के बाद फर्स्ट फॉर्म आएगी, visit the store together. ठीक है, ऐसे ही हम लास्ट क्या पढ़ेंगे, लास्ट लाइन मैं आपको बता देता हूं, उसके बाद आपको ही करना है पूरा। We can easily make arrangements to finance your purchases on a partial payment plan if you prefer, full stop. इसी पैटर्न में हमें 10 टाइम्स लाउडली रीडिंग करना है, 6 टाइम्स क्या करना है उसको लिखना है, फिर एक लाइन में जितना आ रहा है, ठीक है। और उसके बाद अपने लिखी हुए अपनी Shorthand hand writing से फैमिलियर होने के लिए दोबारा उसको अगेन रीड करना है लाउडली। आज के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी, और अगर आपको पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर शेयर कीजिए और हमारे YouTube channel Hindi English shorthand dictations को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.